प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की मेरे प्रिय भाई बहनों, आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम से बधाई देता हूं और स्वागत करता हूं एक और वीडियो में। जब भी हम बाइबल को पढ़ते हैं, बहुत सारे सवाल हमारे दिमाग में आता है, क्योंकि बाइबल एक ऐसा विशेष किताब है जिसमें काफी सारे गहराई हैं और वो गहराई को हम जिंदगी भर जानते ही रहेंगे और जानने की कोशिश करते ही रहेंगे और कभी भी हम तृप्त नहीं होंगे, क्योंकि उसमें सीखने, जानने और रिसर्च करने के लिए बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन विशेष तौर पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बाइबल में कॉन्ट्रडिक्शन, प्रतिवाद, अपवाद या गलतियों को ढूंढने में समय बिताते हैं। बहुत सारे कॉन्ट्रडिक्शंस लेकर आकर दिखाते हैं। उनमें से कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस के बारे में हमने Sachai Ka Saamna प्रोग्राम में तो देखा, लेकिन जब हम विशेष तौर पर निर्गमन के किताब 33वां अध्याय पढ़ते हैं, वहां पर एक सवाल आपके दिमाग में आ सकता है। कई सारे सवाल आपको उस अध्याय में आ सकता है, लेकिन विशेष तौर पर वहां पर मूसा किस प्रकार परमेश्वर से बात कर रहे हैं, उस वचन को लेकर जब आप स्टडी करने लगेंगे तो बेसिक लेवल पर आपको कुछ कंफ्यूजन होने की संभावना है। वो क्या है, जब हम उस अध्याय को पढ़ते हैं वहां पर हमको पता चलता है कि 11वें वचन में खुदा मूसा के साथ आमने सामने Face2 FACE बात करते हैं। तो यहां पर सवाल ये पैदा होता है, क्या खुदा का चेहरा है, खुदा इंसान के समान उनका भी एक फिजिकल फॉर्म है, या वो, या फिर वो निराकार है? क्योंकि जब हम यूहन्ना के किताब में पढ़ते हैं चा-, चौथा अध्याय 24वां वचन, वहां पर सफाई से पता चलता है कि GOD is SPIRIT, परमेश्वर तो आत्मा है। सो बहुत सारे लोगों के अंदर ये सवाल आ जाता है कि अगर खुदा परमेश्वर आत्मा है तो किस तरह से और किस प्रकार उन्होंने मूसा के साथ आमने सामने और Face2 FACE बात किया। सवाल और थोड़ा कठिन लगने लगता है जब हम कंटिन्यू करके रीड करते हैं, लगातार पढ़ते हैं। हमको वहां पर, अ, 21 से लेकर 23 में एक और चीज देखने को मिलता है कि जैसे मूसा परमेश्वर से विनती करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि वो परमेश्वर अपनी महिमा मूसा को कंप्लीटली दिखाए। लेकिन देखिए परमेश्वर वहां पर, अ, मूसा को क्या कहते हैं, पर, अ, मूसा को परमेश्वर कहते हैं, मैं 20वां वचन पढ़ रहा हूं, किंतु तुम मेरा मुख नहीं देख सकते, कोई भी व्यक्ति मुझे देख नहीं सकता और यदि देख ले तो जीवित नहीं रह सकता। तो लोग कहते हैं कि ये देखो 11वें वचन में यहां पर लिखा है कि मूसा के साथ आमने सामने Face2 FACE खुदा ने बात किया, और 20वें वचन में खुदा कह रहे हैं कि तुम मेरे चेहरे को देख नहीं सकते हैं। ये सारे कॉन्ट्रडिक्शन को समझने से पहले बाइबल का खुदा किस प्रकार अपने आप को प्रकट करते थे वो हमको जानना बहुत जरूरी है। जो लोग थियोलॉजी नहीं पढ़ते हैं उनके लिए एक, अ, शब्द मैं बताना चाहूंगा जिसका नाम है एंथ्रोमॉर्फिज्म।
एंथ्रोमॉर्फिज्म ये जो शब्द है ग्रीक शब्द से बना है, एंथ्रोफॉस और मॉर्फिज्म, एकदम शॉर्ट वे में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। इसका मतलब ये है कि इंसान का कैरेक्टरिस्टिक यानी कि इंसान का स्वरूप धारणा और इंसान के स्वरूप को इस्तेमाल करके प्रकट करना, उसको एंथ्रोमॉर्फिज्म कहा जाता है। एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो जब परमेश्वर पुराने नियम में मूसा के साथ उस 33वें अध्याय में 11वें वचन में बात कर रहे थे FACE2 FACE, वो वाकई में लिटरली हमको नहीं पढ़ना है, वो हमको समझना है कि हिब्रू में जब भी ऐसे शब्द, ऐसे स्टेटमेंट इस्तेमाल किए जाते हैं, वो गॉड किस प्रकार, वो परमेश्वर किस प्रकार इंटीमेटली यानी कि परिचित रूप से और एक दोस्त के समान, अगर आप वो वचन को 11वें वचन को पढ़ेंगे तो आपको पता चलता है एक नजदीकी रिश्ता, परिचित रिश्ता बनाने के बाद किस प्रकार कोई एक दूसरे से बात करेगा, उस तरीके से खुदा मूसा से बात कर रहे हैं। ये वचन का अर्थ है FACE2 FACE और सामने, आमने सामने का। जब लगातार हम पढ़ते हुए जाते हैं तो 20वें वचन में जब मूसा कहते हैं कि आपका मैं चेहरा देखना चाहता हूं, वहां पर खुदा ने रिस्पॉन्स दिया कि मेरा जो चेहरा है या फिर अ, मुख जो है तुम देख नहीं पाओगे, क्योंकि मेरी महिमा को देखकर, अ, मुझे देखकर कोई भी जो है जीवित नहीं रह सकता, क्योंकि परमेश्वर का महिमा, परमेश्वर का ग्लोरी बहुत ही अपरंपार था। लेकिन मूसा का जो रिक्वेस्ट है परमेश्वर ने पूरा कैसे किया, उन्होंने कहा अगर आप कंटिन्यू करते पढ़ते जाएंगे, मैं 23वां वचन डायरेक्टली पढ़ रहा हूं, तब मैं अपना हाथ हटा लूंगा और तुम मेरी पीठ मात्र देखोगे। तो यहां पर एक और सवाल खड़ा हो जाता है, परमेश्वर का चेहरा तो नहीं है, तो क्या फिर परमेश्वर का पीठ है? अगर परमेश्वर का पीठ है तो क्या परमेश्वर का फिजिकल बॉडी है जैसे इंसानों का? फिर से एक बार मेरे प्रिय भाई बहनों, मैं आपको यही याद दिलाना चाहता हूं, एंथ्रोमॉर्फिज्म। परमेश्वर इंसान से बात करने के लिए अपने महिमा को जो है वो थोड़ा सा मिनिमाइज करते हैं या फिर उसके लिमिटेड फॉर्म में आते हैं, ताकि इंसान उस चीज को ग्रास्प कर सके, ताकि उस चीज को वो इंसान समझ सके। इसीलिए जब परमेश्वर ने कहा कि मैं तुम्हें अपना पीठ दिखाऊंगा, उसको भी जो है हमको मेटाफोरिकली समझना है या फिर हिब्रू इडियोमेटिक लैंग्वेज में हमको समझना है। बैक क्या दर्शाता है कि जब परमेश्वर वहां से हट जाएंगे, परमेश्वर जाने के बाद जो आफ्टर इफेक्ट होती है या फिर जो थोड़ा सा ग्लो होता है या फिर उसका जो प्रभाव होता है परमेश्वर की महिमा हटके जाने के बाद जो लाइटिंग जैसी फील, रोशनी जैसी फील, उसको कहा जाता है कि तुम मेरे बैक को या फिर पीठ को देखोगे। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, जब भी हम बाइबल पढ़ते हैं, हमको बाइबल को समझने के लिए बाइबल के किताबों का जॉनर हमको समझना है। जॉनर का मतलब होता है कि बाइबल के हर एक किताबों का एक एक क्लासिफिकेशन होता है। कुछ किताबों में कविताएं लिखी होती हैं, कुछ किताबें पैराबल्स टाइप की होती हैं, कुछ किताबें हिस्टोरिकल होती हैं और कुछ किताबों में बहुत सारी चीजें इंक्लूडेड रहती है। जैसे कि अब हमने देखा एंथ्रोमॉर्फिज्म, कुछ किताबों में जो है फिगरेटिव लैंग्वेज बहुत इस्तेमाल करते हैं, यानी कि दृष्टांत्मक शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, हाइपरबोल इस्तेमाल किया जाता है, सिमिली इस्तेमाल किया जाता है, मेटाफोर इस्तेमाल किया जाता है। अब ये सारे शब्द हिंदी में समझाना थोड़ा सा कठिन है, लेकिन इन शॉर्ट मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि बाइबल को समझने के लिए जिस प्रकार उस लेखकों ने लिखा है उसको समझना बहुत जरूरी है। जब इस नजरिए से हम बाइबल के पास आते हैं तो कोई भी कंफ्यूजन हमें नहीं आएगा। सो निर्गमन के किताब 33वां अध्याय में कोई भी कॉन्ट्रडिक्शन नहीं, कोई भी प्रतिवाद नहीं है। वो अध्याय सुंदर तरीके से हमको ये बताता है कि किस प्रकार परमेश्वर मनुष्य के साथ रिश्ता बनाने के लिए अपने महिमा को जो है वो लिमिट करके मूसा के साथ दोस्त के समान बात करते हैं और मूसा परमेश्वर की महिमा देखने की विनती करने के बा-, बाद वो जो है अपने महिमा का थोड़ा सा झलक जो है मूसा को दिखा देते हैं। और इसका प्रकटीकरण जो है आपको नए नियम में मिलता है, जब अ, फि-, फिलिप ने अ, पूछा यीशु मसीह से कि हमको पिता को देखना है, तो यीशु मसीह ने उनको उत्तर दिया कि जिसने मुझे देखा उसने पिता को देखा। तो यहाँ पर भी एक हमको सफाई से पता चलता है कोलोसियों की किताब और फिलियो, फिलिपियों की किताब पढ़ने से कि परमेश्वर जो है वो अपने अ, महिमा को अ, लिमिट करके इस संसार में जो है इंसान बनकर आया ताकि वो आपसे और हमसे रिश्ता बना सके। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो एक बार दोबारा इस वीडियो को रिप्ले करके देख लीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे चर्च ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और सभी भाई बहनों को शेयर कर दीजिए। हो सके उनके दिमाग में ये डाउट हो और ये वीडियो के द्वारा पवित्र आत्मा उनकी सहायता करे। लगे रहिए हमारे साथ ऐसे अनेक वीडियो के लिए। प्रभु आप सभी को आशीष करे। God bless you.